Hello friends, IAS PCS study के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। अभी जो September वाली magazine है उसमें न्यूज इन शॉर्ट्स बचा रह गया था आपका, किसका? Art and culture का। Art and culture में से कुछ मैंने देखा कि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं कि ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें से प्रश्न बने हैं और यूपीपीसीएस और यूपीएससी के प्रीलिम्स में दोनों में बने हैं, खूब मात्रा में बनते हैं, हर साल बनते हैं। तो इसलिए सोचा मैंने कि इसको भी कंप्लीट करा दें, कुछ भी छूटा ना रह जाए आपका magazine में। तो art and culture के भी न्यूज इन शॉर्ट्स को कर लेते हैं। 10-12 न्यूज इन शॉर्ट्स है, वो इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं करा रहा हूँ, नहीं होता तो नहीं कराता। अभी चलिए शुरू करते हैं इसमें। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसमें आंसर राइटिंग का हमने शुरू किया हुआ था, कल क्वेश्चन हमने दिया हुआ था, ढेर सारे लोगों ने, करीब 5-7 लोगों ने जो है लिखा है, और जो लोग भी लिख रहे हैं उनका फीडबैक उनको कॉपी चेक करके मिल रही है, तो वो लोग संतुष्ट हैं। तो ऐसे में आप भी खूब मात्रा में लिखिए, जो फ्री इनिशिएटिव है तो आप उसका लाभ उठा लीजिएगा, ठीक है। अगर आप 10-15 लोग भी लिखते हैं ना तो मतलब ये कार्यक्रम सफल माना जाएगा। चूँकि हम तो मेरी कैपेसिटी में कुछ कोचिंग संस्थान तो हूँ नहीं, मेरी कैपेसिटी 10-15 लोगों से अधिक की है भी नहीं। तो जो लोग लिख रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं और एफर्ट उनका बहुत बेहतरीन है। 2 क्वेश्चंस दे रहे हैं, उसका डिस्कशन भी, मॉडल आंसर भी हम दे रहे हैं, तो आप लोग उसको ज़रूर करिएगा। इसमें क्या है कि पहला टॉपिक है revamped adopt a heritage 2.0 programme. ASI ने इसको शुरू किया। ASI ने संशोधित एडॉप्ट अ हेरिटेज 2.0 का कार्यक्रम की शुरुआत की है। आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसका फुल नाम है पूरा। तो एडॉप्ट अ हेरिटेज योजना मूल रूप से क्या है, 2017 में पर्यटन मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, ASI और जो भी राज्य और यूटी सरकारों के साझा प्रयासों से सबसे मिलकर के शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था कि जो निजी और सार्वजनिक क्षेत्र के जो संगठन हैं और व्यक्तियां हैं उनको सक्रिय भागीदारी से जो भी स्मारक स्थल है उस पर क्या हो, गुणवत्तापूर्वक और समावेशी सुविधाएँ प्रदान की जाएँ। ASI का पूरा नाम क्या, ASI का महानिदेशक क्या है? ASI का महानिदेशक प्राचीन स्मारक और तथा पुरातत्वीय स्थल और अवशेष अधिनियम 1958 के तहत क्या है, संरक्षित स्मारकों के रख रखाव के खर्च के लिए नियमित स्वैच्छिक योगदान प्राप्त कर सकता है। योजना में संशोधन की आवश्यकता क्यों है कि इसके बारे में दिशा निर्देशों के बारे में जागरूकता की कमी है योजनाओं में। गोद लिए गए स्मारकों के हेतु जिन सुविधाओं के प्रस्ताव के लिए दिए गए हैं वो क्या है, अव्यवहारिक हैं। गोद लिए गए जो भी स्मारक स्थल है उस पर अर्ध व्यावसायिक गतिविधियों के कारण क्या हो रही है, समस्या उत्पन्न होती है। तो एडॉप्ट अ हेरिटेज 2.0 की योजना की प्रमुख विशेषता क्या है, स्मारक सारथी। ये क्या है कि ये निजी, सार्वजनिक क्षेत्र, कंपनी, ट्रस्ट, NGO, society कोई भी हो सकते हैं जिन्हें क्या है ASI द्वारा इस कार्यक्रम के लिए चुना गया। इन्हें इससे पहले क्या है, इन्हें ASI स्मारक मित्र कहते थे, अब ये स्मारक सारथी हो गए हैं, ठीक है। परियोजनाओं का वित्त पोषण क्या है कि निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां अपने CSR का, यानी कि कॉर्पोरेट सोशल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसका कोष का उपयोग करके कर सकेंगी। आपको CSR के बारे में मैंने इसी magazine में पढ़ाया है शायद, उसको आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। जबकि अन्य संस्था क्या है, स्वैच्छिक रूप से वित्तीय योगदान कर सकते हैं। लचीलापन क्या है, इसमें किसी भी स्मारक को पूर्ण रूप से गोद लेने की अनुमति होगी या एक से अधिक स्थलों के लिए पेयजल सुविधा स्वच्छता सेवाओं जैसी सुविधाओं में से जिम्मेदारी लेने की भी अनुमति होगी। 4 आयामी फ्रेमवर्क है, स्वच्छता, पहुंच, सुरक्षा और ज्ञान। अवधि कितनी होगी? 5 वर्ष के लिए होगी, ठीक है। अब आता है कि ASI की कार्यप्रणाली पर रिपोर्ट आई, ठीक है। ASI की कार्यप्रणाली पर परिवहन, पर्यटन और संस्कृति पर संसदीय स्थायी समिति ने ASI की कार्यप्रणाली शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रस्तुत की, ठीक। तो ASI के बारे में आपने ऊपर पढ़ा ही होगा। तो ASI है क्या वास्तव में, तो देख लीजिए। आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, इसे 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम, ये कनिंघम के बारे में अगर आप जो भी art and culture पढ़ते होंगे तो अलेक्जेंडर कनिंघम के बारे में आप लोग जानते होंगे। अलेक्जेंडर कनिंघम बहुत मतलब चर्चित और समझ लीजिए इन्हीं के निर्देशन में ही ये सब चीज़ें स्थापित की गई थी और ये यही ASI के जो है पहले महानिदेशक थे। मंत्रालय कौन सा आता है, किस मंत्रालय के अंतर्गत, तो ये संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसका भूमिका क्या है कि जो भी आर्कोलॉजिकल संबंधी सभी अनुसंधान होते हैं, ठीक है, पुरातत्व की अनुसंधान करना, रिसर्च करना, राष्ट्र की सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण करना, इसका प्रमुख कार्य होता है। तो जो भी कार्य सौंपे जाते हैं ये क्या है कि सभी पुरातात्विक गतिविधियों को क्या कहते हैं, रेगुलेट करते हैं। किस अधिनियम के तहत? यह प्राचीन स्मारक और पुरातत्वीय स्थान और अवशेष अधिनियम 1958 के तहत, ठीक है। अब ये क्या है, यह पुरावेश और बहुमूल्य कलाकृति अधिनियम 1972 के तहत क्या है कि विनियामक संस्था भी है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, नई दिल्ली में है, ठीक। <coughs> ध्यान देना, कोई संसदीय संवैधानिक संस्था नहीं है, ये सवाल ऐसे पूछ लेता है, तो ये संवैधानिक संस्था भी नहीं है, ठीक है। तो अभी एक बात आती है कि अब इसके बारे में पढ़ते हैं, तो इसमें क्या है कि इस रिपोर्ट में ASI द्वारा जो भी सामना की जा रही चुनौतियां हैं, कार्यप्रणाली में सुधार के लिए सिफारिशें, उसको शामिल किया गया है। तो जो भी कार्यप्रणाली संबंधी चुनौतियां हैं वो क्या है कि केंद्र सरकार द्वारा जारी संरक्षित स्मारकों की सूची में बड़ी संख्या में क्या है ऐसे छोटे और गौण स्मारक शामिल हैं जो राष्ट्रीय महत्व के नहीं हैं। तो ये एक दिक्कत है, क्योंकि अगर सबको राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर देंगे तो उसका संरक्षण उतना सुलभ नहीं हो पाएगा और उतना आसानी से हो नहीं पाएगा, ठीक है। उदाहरण के लिए क्या है कि इसमें औपनिवेशिक काल के सैनिक अधिकारियों की 75 ऐसी कब्रें शामिल की गई जिसका कोई उल्लेखनीय महत्व नहीं है। ASI द्वारा क्या है, संरक्षित स्मारकों के पास 100 मीटर के क्षेत्र को निषिद्ध और 300 मीटर के क्षेत्र को विनियमित घोषित किया गया है, ठीक। लेकिन अब इसका क्या है, इस प्रावधान का जो है स्थानीय समुदाय के लोग होते हैं वह विरोध करते हैं, ठीक। अब यही कारण है कि जो भी आवासीय परिसर हैं उनके अपने उसमें आवश्यक मरम्मत कार्य कराना भी नहीं मुश्किल हो जाता है, ठीक। अब मान लीजिए कोई यहाँ स्मारक है, ठीक, अब ये 100 मीटर का क्षेत्र क्या है, निषिद्ध है, और 300 मीटर का क्षेत्र क्या है, रेगुलेटेड है। इसको इसमें भी अब आप क्या करेंगे, आप उसमें वो लेंगे, मंजूरी लेंगे तभी आप कोई कार्य करा सकेंगे। मान लीजिए किसी का घर ही पड़ गया तो वो मंजूरी लेगा अपना घर में रंगाई पुताई के लिए भी, एक मंजिल बनाना उसके लिए भी मंजूरी लेगा। तो यहाँ क्या है, लाल फीताशाही को बढ़ोतरी मिलती है, बहुत सारे जो भ्रष्टाचार को भी बढ़ावा मिलता है, ठीक है।
तो यह प्रावधान क्या है, ये प्राचीन स्मारक पुरातत्वीय स्थल में संशोधन करके शामिल किए गए थे। अब क्या है, स्मारकों का मूल डिजाइन खूबसूरती का ध्यान रखे बिना ही उसका जीर्णोद्धार किया जा रहा है। तो ये भी चीज़ है, मूल डिजाइन को हम लोग रख नहीं रहे हैं, बाकी चीज़ें उस पर जड़ दे रहे हैं, तो ये भी एक समस्या है। अब रिपोर्ट में प्रमुख प्रमुख सिफारिशें की गई हैं कि क्या कि जो भी ASI द्वारा संरक्षित स्मारक है उसकी सूची को तर्कसंगत बनाने की जरूरत है। स्मारकों के उनके राष्ट्रीय महत्व को विशिष्ट वास्तुशिल्प मूल्य और विशेष विरासत सामग्री के आधार पर वर्गीकृत करना चाहिए। ASI को जो है दो विंग में विभाजित करना चाहिए। दो विंग में विभाजित करने पर क्या होगा कि यह संस्थान की जो प्रमुख कार्य है जैसे कि अन्वेषण, उत्खनन और संरक्षण को देखेगा, स्कंद संस्थान के प्रमुख कार्य को। और दूसरा क्या है, यह भारत विरासत विकास नियम IHDC, यह क्या है ASI के संपूर्ण राजस्व के संबंधित मामलों को देखेगा। ठीक है, तो उत्खनन को सटीक और दक्ष बनाने के लिए लीडर, जमीन में भेदने में सक्षम रडार, 3D scanning जैसी जो है आधुनिक तकनीकों का उपयोग करना चाहिए। तीसरा आता है मेरा माटी मेरा देश अभियान, ये सरकार ने शुरू किया और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए फैक्ट के रूप में। मेरा माटी मेरा देश अभियान भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में राष्ट्रव्यापी और लोगों के नेतृत्व वाली पहल है। इसके तहत क्या है, राष्ट्र की कई उपलब्धियों को उत्सव मनाया जाएगा, साथ ही राष्ट्र की रक्षा करने वाले वीरों को श्रद्धांजलि अर्पित की जाएगी। अब आता है इंपॉर्टेंट कि नए संसद भवन के द्वार और उस पर स्थापित जो भी प्रतिमाएं हैं संरक्षक की, इसमें बताया गया है। तो नए संसद भवन में 6 प्रवेश द्वार है, इसमें हर द्वार पे क्या है, विशिष्ट भूमिका है। यह <clears throat> 6 प्रवेश द्वारों में से क्या है, 3 को विशेष अतिथियों का स्वागत करने और 3 और विशेष आयोजनों के समय औपचारिक प्रवेश द्वार के रूप में डिजाइन किया गया है। ये औपचारिक प्रवेश द्वार हैं, भारतीय कला, संस्कृति, लोकाचार और देशभक्ति को दिखाते हैं। इसमें ज्ञान, शक्ति और कर्म का नाम दिया गया है। ठीक है, अब इसको देखते हैं, अभी इसमें सब बताया गया है। तो औपचारिक प्रवेश द्वार क्या है, औपचारिक प्रवेश द्वार उसके संरक्षक क्या है, गज द्वार है, ये उत्तरी द्वार है। ठीक, इसको बोलते हैं गज द्वार। ये क्या करते हैं, ज्ञान, उन्नति, धन, बुद्धि और स्मृति का प्रतिनिधित्व करती है। ये क्या ये जो प्रतिमा है ये कहाँ से ली गई है, कर्नाटक के बनवासी में स्थित मधुकेश्वर मंदिर से निर्मित एक प्रतिमा के समान प्रेरित है उसको। ठीक है, दूसरी पूर्वी द्वार पे है वो गरुड़ द्वार है। गरुड़ द्वार में क्या है कि यह जो है चील के समान गरुड़ के स्थापित प्रतिमा है। ये क्या है कि देश के लोगों की, प्रशासकों की आकांक्षाओं का प्रतीक है। ये तमिलनाडु में कुंभकोणम में मौजूद एक नायक काल की मूर्ति से प्रेरित है। ठीक है, तो चीज़ों को ध्यान देना है, इसमें कोरिलेट करना है, एक बार आपको डिवीजन करना पड़ेगा इसमें। तीसरा जो है दक्षिणी द्वार है, वो क्या है, अश्व द्वार है। ठीक, ये क्या करता है, घोड़े की प्रतिमा है जो धैर्य, शक्ति, क्षमता और गति दिखाती है। ठीक, शासन की गुणवत्ता भी दिखाती है। यह क्या है, उड़ीसा के कोणार्क में सूर्य मंदिर से स्थापित अश्व जो प्रतिमा है उससे प्रेरित है।
सार्वजनिक प्रवेश द्वार और उसके संरक्षण। अब इसमें बात आता है कि शार्दुल द्वार एक पश्चिमी द्वार है, इसको शार्दुल द्वार बोलते हैं। यह क्या एक पौराणिक जीव है। शार्दुल जो है, यह शार्दुल क्या एक पौराणिक जीव है जिसमें क्या इसमें सबसे पहले शक्तिशाली और सभी जीवित प्राणियों में इसको अग्रणी माना जाता है। यह द्वार क्या है, लोगों के शक्ति का, लोगों के देशों की शक्ति का प्रतीक है, ठीक। अब जो शार्दुल द्वार है ये क्या है, मध्य प्रदेश के मुरैना के सिहोनिया में शिव मंदिर जो है उसी के समान जो प्रतिमा है उसी से प्रेरित है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है। हंस द्वार है। हंस द्वार क्या है, उत्तर पूर्व में है। यह क्या है, लोकतंत्र के सबसे महत्वपूर्ण गुण विवेक और आत्मबोध की शक्ति का स्मरण करता है। कर्नाटक में जो भी हम्पी में विट्ठल मंदिर है ना, उसी के समान ये प्रतिमा उसी से प्रेरित है, ठीक है। और एक मकर द्वार है, यह क्या है, एक पौराणिक जलीय जीव है, लोगों के बीच में क्या है, विविधता में एकता का प्रतिनिधित्व करता है। यह तो कर्नाटक के हलेबीडू में होलेश्वर मंदिर के समान जो भी प्रतिमा उससे प्रेरित है। तो सबको जो है एक बार रिवीजन करके लर्न कर जाना है, क्योंकि इसमें सवाल बन जाएंगे यार, ये सवाल ऐसे बनते हैं इसमें। अब एक बनता है कि 64 योगिनी मंदिर इंपॉर्टेंट है, आप तो इसमें कई बार यूपीएससी ने पूछा हुआ भी है, एक दो बार शायद पूछा हुआ है कि पुराने संसद भवन का जो डिजाइन था ना, मध्य प्रदेश के मितौली गांव में स्थित 64 योगिनी मंदिर से प्रेरित था। अब इसको पुराने संसद भवन को एडवर्ड्स लुटियन और हर्बर्ट बेकर ने डिजाइन किया, इसलिए इसको लुटियन जोन भी बोलते थे। भव्य जो 64 मंदिर है वो क्या है, गोलाकार है। इसमें 64 योगिनियों के जो समर्पित 64 कक्ष थे, मध्य में एक मंदिर था बीच में, और ये भगवान शिव को समर्पित था। जो 64 योगिनियां थीं वो क्या थी, शक्तिशाली योद्धा थीं और तंत्र और योग विद्या से संबंधित थीं। अब इसका निर्माण किसने किया था, तो इसमें इसका निर्माण जो है 64 योगिनी मंदिर का 1323 ईस्वी में कच्छप घात वंश के राजा देवपाल ने कराया था। ये क्या है, मध्य प्रदेश के मितौली गांव में स्थित है और ये इंपॉर्टेंट, जो पुरानी संसद भवन है ये इसी डिजाइन का था, यानी 64 योगिनियों के आसपास जो 64 कमरे थे आसपास, और बीच में शिव भगवान को समर्पित एक मंदिर था और ये इंपॉर्टेंट था। कच्छप घात वंश के राजा देवपाल ने इसका निर्माण कराया था 2323 ईस्वी के दौरान। अब एक आता है कि जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने क्या किया है, एकात्मकता की मूर्ति यानी कि ओमकारेश्वर में आदि शंकराचार्य की 108 फुट मूर्ति का अनावरण किया है। अब क्या है कि देश में बहुत सारे जो मूर्ति हैं उसका अनावरण किया जा चुका है और अनावरण किए जाने के बाद क्या है कि बहुत सारा कन्फ्यूजन भी हो गया। अभी statue of peace, statue of unity, equality, peace, prosperity, सब तमाम चीज़ें हो गई हैं। तो क्या है कि उसको एक टेबल बना दिया इसने यहाँ पे, ठीक है। तो अभी क्या है कि इसको देखते हैं कि जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ओमकारेश्वर में आदि शंकराचार्य की 108 फीट की ऊंची जो मूर्ति का अनावरण किया, इसे एकात्मकता की मूर्ति का नाम दिया गया, ठीक है। तो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है कि एकात्मकता की मूर्ति आदि शंकराचार्य की, ठीक है। आदि शंकराचार्य को क्या बोलते हैं, जगत गुरु भी बोलते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात है, यूपीएससी यहाँ टारगेट करता है ये सवाल देखिएगा, द्वैत, अद्वैत, शुद्धाद्वैत, इस पर कई बार मैच the column में सवाल पूछती है। तो आदि शंकराचार्य ने उन्होंने 8वीं शताब्दी में क्या है, अद्वैत वेदांत, यानी कि जो द्वैत को ना मानता हो, ठीक है, अद्वैत वेदांत दर्शन का उन्होंने प्रतिपादन किया था। जन्म कहाँ हुआ था, केरल के कलाड़ी में हुआ था, ठीक है। तो जो भारत की अन्य प्रतिमा है इस पर क्या है, यूपीपीसीएस टारगेट करता है, बहुत करता है टारगेट एकदम समझ लीजिए, इस पर हमेशा टारगेट करता है प्रीलिम्स में, और यूपीएससी में भी इसमें टारगेट होता है। तो इसमें क्या है कि statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की मूर्ति है, ये गुजरात के केवड़िया में है। अब एक बात है, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी है कहाँ यहाँ पे? स्टैचू ऑफ इक्वलिटी जो है श्री संत श्री रामानुजाचार्य की, यहाँ पे भी प्रधानमंत्री ने इसका जो है अनावरण किया था। तो ये कहाँ पे है? हैदराबाद में है। स्टैचू ऑफ पीस ये क्या है? जैन भिक्षु जो है आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर, ये कहाँ पे है? राजस्थान में है। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी कहाँ पे है? नाथ प्रभु कैंप गोंडा बेंगलुरु में है। प्रधानमंत्री ने इसका भी पिछले साल जो है अनावरण किया था, Nath Prabhu Kempegowda, statue of prosperity. तो सारे statue of prosperity, statue of unity, statue of equality, statue of peace और स्टैचू ऑफ वननेस, ये हो गया स्टैचू ऑफ वननेस, ठीक है। एक स्टैचू ऑफ वननेस, ये पांचों स्टैचूज को किसका है और कहाँ है, ये सब चीज़ें ध्यान देना बहुत ज़रूरी है इसमें, ठीक है। तो ये और मेन चीज़ है कि इसमें आदि शंकराचार्य ने क्या दिया? अद्वैत वेदांत का दर्शन दिया था, अद्वैत वेदांत का, ठीक है, द्वैत नहीं अद्वैत। तो इसमें क्या है कि अभी एक ancient stitched ship building method है, टंकाई मेथड। अब टंकाई मेथड न्यूज़ में रहा है तो उससे संबंधित एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ भी यहाँ पे मैंने ग्रीन में इसको हाईलाइट किया हुआ, ये चीज़ें निकल कर आई थी। तो अब इसको देख लेते हैं। तो हाल ही में क्या हुआ कि केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने और भारतीय नौसेना ने सामूहिक रूप से क्या है, जहाज निर्माण की 2000 साल पुरानी तकनीक को पुनर्विकसित करने के लिए एक परियोजना पे हस्ताक्षर किए। अब ये जो 2000 साल पुरानी तकनीक है ना, उसको टंकाई पद्धति बोलते हैं, टंकाई मेथड। अब इसके लिए क्या है कि फाइनेंस कौन करेगा? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय करेगा, ठीक। इंपॉर्टेंट बात यही है कि इसमें फाइनेंस कौन कर रहा है। अगर मान लीजिए कोई नौसेना की बात आ जा रही है कि नौसेना में ये जहाज बनेगी, तो उसके लिए मन में क्या उभरेगा सीधे आपको डिफेंस मिनिस्ट्री, क्योंकि रक्षा मंत्रालय इसके लिए देखेगा, या फिर आपको देखेगा कि ये गृह मंत्रालय, बहुत से बहुत गृह मंत्रालय, अगर अच्छा से अच्छा आपका दिमाग गया तो आप वित्त मंत्रालय तक जाएगा। किंतु क्या है, इसको फाइनेंस करने वाला है केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय। तो यहाँ एक स्टार पॉइंट मार लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसलिए भारतीय नौसेना क्या है, जहाज के निर्माण और डिजाइन का कार्य देखेगी। इसमें क्या है, 21 मीटर के जो टंकण है ना, सिलाई किए हुए जहाज का निर्माण किया जाएगा। इसमें क्या है, प्राचीन पद्धतियाँ इस्तेमाल की जाएंगी, जिसमें रस्सी, डोरे, नारियल के रेशे, प्राकृतिक रेजिन और तेलों का उपयोग करके लकड़ी के तख्तों को एक साथ जोड़ के जहाज का निर्माण होगा, ठीक। अब इसमें बात है कि जो ये टंकाई पद्धति है, इसमें क्या इस्तेमाल होता है कि जो कील के स्थान पर क्या होता है, लकड़ी के तख्तों को एक साथ जोड़कर इसको किया जाता है। इस पद्धति से जो जहाज होते हैं वो लचीलेपन, टिकाऊपन में वृद्धि होती है। उथले जल और सैंड बार में, यानी जो जलमग्न बालू भी थी, उसमें नुकसान पहुंचने की संभावना कम होती है। इस पद्धति से जो जहाज बनने का विचार है, अजंता के एक टक्कन से विधि निर्मित जहाज से चित्र से आया था, ठीक है।
संस्कृति मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के गोवा स्थित होडी इन्वेशन का टंकाई पद्धति से जहाज बनाने का समझौता भी किया हुआ है। ये क्या है कि ये जो जहाज है ये दक्षिण प्राचीन समय में क्या है, समुद्री व्यापार मार्गों पर दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्रों की यात्रा करते थे। यह पहल किसके पहल के अनुरूप है? इंपॉर्टेंट बात यह है कि टंकाई जो मेथड के तहत जो जहाज बनाई जा रही है यह पहल संस्कृति मंत्रालय के प्रोजेक्ट मौसम के अनुरूप है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे है। तो दो चीज़ें ध्यान देनी है कि इसमें प्रोजेक्ट मौसम और कौन फंड कर रहा है, संस्कृति मंत्रालय कर रहा है। टंकाई पद्धति क्या होती है, पुराने जहाज को बनाने की ये पद्धति होती है। ये टाइपिंग वाइपिंग वाला मत समझ लेना टंकाई पद्धति से, ये एक जहाज बनाने की मेथड है, ठीक है, पुराने स्तर पे। अब इसका व्यापक स्तर पर उद्देश्य क्या था, हिंद महासागर से सटे देशों के बीच में संचार से फिर से जोड़ना और स्थापित करना है, या देशों के बीच में सांस्कृतिक मूल्यों और सरोकारों की समझ बढ़ेगी। प्रोजेक्ट जो मौसम था उसका लक्ष्य क्या था कि हिंद महासागर की सीमा से लगे 39 देशों के साथ समुद्री सांस्कृतिक देशों का संबंधों का जो है पुनर्निर्माण हो सके, ठीक है। तो प्रोजेक्ट मौसम है वो संस्कृति मंत्रालय के तहत लाया गया था। इसका उद्देश्य क्या था कि जो हिंद महासागर की सीमा से जो भी 39 देश लगे हुए हैं उनके साथ समुद्री सांस्कृतिक संबंधों को विकसित किया जाए और उन्हें पुनर्निर्माण किया जाए। पुनर्निर्माण मतलब फिर से निर्माण किया जाए, जो भी नष्ट हो चुके थे या जो चीज़ें संरक्षित की जा सकती हैं। तो प्राचीन व्यापारिक मार्ग पर नजर डालते हैं तो हिंद महासागर का व्यापार क्या था, दक्षिण पूर्वी एशिया, भारत, अरब और पूर्वी अफ्रीका से जुड़ा हुआ था। यह प्रचलन कम से कम 3री शताब्दी ईसा पूर्व में आरंभ हुआ था। अब आता है सबसे मेन पॉइंट, यूपीएससी यहाँ टारगेट खूब किया। अभी 2023 का पेपर उठाकर देखिएगा, 2023 में किस एकदम जिसका 2023 में पेपर देखिएगा तो उसमें सीधे सीधे 4 पोर्ट दिया हुआ था, चार बंदरगाह दिए हुए थे, ठीक है, और उस चार नाम था, उसमें पूछा था कि इसमें ये चीज़ें क्या हैं, ठीक है। तो नीचे था बंदरगाह, ये पोर्ट थे, ठीक, वो पोर्ट्स के नाम थे। इसी तरह से 2022 में, 2021 में भी कौन से तट पश्चिमी तट पे है, कौन से बंदरगाह पूर्वी तट पे है, ये जो प्राचीन स्थल के जो बंदरगाह है ना वो कौन पूर्वी पे है कौन पश्चिमी पे है, इसको बहुत पूछता है इसमें, ठीक। अब इसमें आता है कि पूर्वी तट ताम्रलिप्ति बंदरगाह, ये यूपीपीसीएस में सवाल बना है ताम्रलिप्ति, ठीक है। ताम्रलिप्ति जो है ये कई बार सवाल बना है और समझ लीजिए कम से कम 3 बार बना है, 3 से 4 बार जो है ताम्रलिप्ति पे सवाल पूछा है यूपीपीसीएस ने प्रीलिम्स में। तो ताम्रलिप्ति कहाँ पे था, ये बंगाल में था, ये बंगाल में, ठीक है। मुझे PYQ याद है तो इसीलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ताम्रलिप्ति पे सवाल कई बार पूछा हुआ था, ठीक है। अब एक बात है कि पोडुका पूछा हुआ है, कामरा पूछा हुआ है, ठीक। अब इसके बाद आता है कलिंगपट्टनम आया है। अब इसमें अब पश्चिमी तट पे देख लीजिएगा, पश्चिमी तट पे जो है मालीजी गिरा है, ठीक, मुजरिस है, सुपारा है, ठीक है, ये पूछा हुआ है, सेमाइला पूछा हुआ है। तो ये क्या है कि सभी जो प्राचीन तट बंदरगाह है इसको एकदम इसको नोट कर लीजिएगा। ये चीज़ें, यही सवाल यहाँ से बनते हैं, तो कहेंगे आप कहाँ से पूछ दिया, मैगजीन में सब कुछ मिल रहा है और हमने उसको करा रहे हैं, तो आप उसको कर लेंगे तो एकदम आपको लर्न रहेगा। नहीं आपको लर्न हो रहा है, एक मैगजीन वीडियो पढ़ी है, प्लेलिस्ट पढ़ी है, अब बाद में जब भी प्रीलिम्स आएगा एक बार जरूर देखिएगा, पूरा 1.5x पे लगा लीजिए और उसको सुनते जाइएगा, याद हो जाएगा।
तो जो पश्चिमी तट के बंदरगाह हैं वो कौन कौन से हैं? बरगाया है, सुपारा है, कैलिना है, सेमाइला है, मंगाडोर है, पलेट पटमे है, मली जिगरा है, ठीक है, अर्नाबोबास है, बीजान्टीन है, नौरा है, टिंडिस है, मुजरिस है और नेसिल्डा है, ठीक। पूर्वी तट के बंदरगाह कौन है? ताम्रलिप्ति, बंगाल में कई बार सवाल बना। चरित्रपुर है, पलुरु है, दंतपुर है, कलिंगपट्टनम है, पिथुंडा है, सोपतमा है, घंटशाला है, पोडुका है, पुहार है, कोराइकाई है और कामरा है, ठीक। तो ये सवाल जो है इसमें मैं इसमें फोकस कर रहा हूँ कि मैं आपको PYQ अगर दिखाने लगूंगा तो फिर वीडियो से लंबी हो जाएंगी। काम आपका है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाइए, PYQ को उसमें देखिएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ये पोर्ट पे सवाल इतने सारे बने हैं, मैं आपको अब नहीं आप खोज पा रहे हैं तो मैं आपको telegram पे डाल दे रहा हूँ, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। तो अन्य महत्वपूर्ण जो भी व्यापारिक बंदरगाह थे वो कौन कौन से थे कि दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के साथ क्या कि प्राचीन समुद्री और सांस्कृतिक संबंध, यहाँ के क्या है स्थानीय व्यापारी साधव नाम से जाने जाते थे। ये व्यापारी क्या थे? दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों जैसे कि बाली, सुमात्रा और सिलोन आदि से यात्रा करते थे। लाल सागर मार्ग एक था, यह क्या था कि लाल सागर के माध्यम से रोमन साम्राज्य को भारत से जोड़ता था। यह मार्ग से मुख्यतः मसालों, हाथी दांत, मोती, कीमती रत्नों आदि का व्यापार होता था, ठीक। रेशम मार्ग है, यह एक स्थलीय व्यापार मार्ग था। एशिया में चीन के जियान से लेकर तुर्की के एंटियोक तथा सिल्क मार्ग, ठीक है, जिसको जो है चीन फिर से जीवित करने का प्रयास कर रहा है अपने बहुत सारे परियोजनाओं के माध्यम से। अब बस खत्म होने वाला है इसका, ठीक है। कोकबोरोक भाषा अब एक आती है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें न्यूज़ में रहती हैं। कोकबोरोक भाषा क्या है? त्रिपुरा के जो बोरोक समुदाय है ना, उसके द्वारा यह बोली जाने वाली भाषा है, ठीक। कोकबोरोक भाषा बोरोक समुदाय जो त्रिपुरा का है उसके द्वारा बोली जाने वाली एक भाषा है। जो कोकबोरोक क्या है, जो तिब्बती बर्मी परिवार से हैं, ये मंगोलाइड प्रजाति के होते हैं, ठीक है। अब एक बात आती है कि जो बोरोक है वो असम के बोरो समुदाय की एक भाषा होती है। ये भाषाई रूप से तिब्बती चीनी भाषाई समूह और नस्ली रूप से क्या है मंगोलाइड समूह से संबंधित होते हैं, ठीक है, बोरोक जो होते हैं। अब बोरोक समुदाय इस द्वारा जो है कोकबोरोक बोली जाती है, इसको ध्यान देना है, ठीक है। अब ये क्या है कि ये कोकबोरोक भाषा है वो तिब्बती बर्मी भाषा परिवार से संबंधित है, जिसमें बोरो, गारो, दिमासा आदि के साथ घनिष्ठ रूप से संबंधित है। इस पर पहला व्याकरण 1897 में लिखा था, किसने? दौलत अहमद ने लिखा था। यह त्रिपुरा की राजकीय भाषाओं में से एक है। यह इस त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद की आधिकारिक भाषा भी इसको घोषित किया गया है, ठीक है। अब आता है कि संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, अकादमी अमृत पुरस्कार, इसमें क्या कि 84 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार सम्मानित किया गया। राष्ट्रीय सम्मान है। यह निष्पादन कला के कलाकारों के साथ शिक्षकों और विद्वानों को भी देते हैं। 75 वर्ष से आयु के अधिक उन कलाकारों को सम्मान करते हैं जिन्हें कोई राष्ट्रीय सम्मान नहीं मिला हो। यह क्या है, धन टाइम वाला अवार्ड है। इसमें 1 लाख रुपए की राशि मिलती है, एक ताम्रपत्र मिलता है, अंगवस्त्र मिलता है। भारत के राष्ट्रपति इसने इसको दिया था। संगीत नाटक अकादमी के बारे में देख लेते हैं इसमें क्या है। इसमें क्या है, परफॉर्मिंग Art, निष्पादन कला मतलब परफॉर्मिंग Art, ठीक है। परफॉर्मिंग Art के इस क्षेत्र में शीर्ष निकाय है ये, संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। 1953 में इसको स्थापित किया गया था।
ठीक, ये भारत की विविध संस्कृति की विशाल अमूर्त विरासत का संरक्षण करती है। इसमें 3 पुरस्कार हैं, संगीत अकादमी फेलोशिप रत्न पुरस्कार, संगीत अकादमी नाटक अकादमी पुरस्कार और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार। 3 पुरस्कार देते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय पुरस्कारों की एक नई श्रेणी क्या अर्जित की गई है इसमें, न्यू नेशनल अवार्ड नेम राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार। इसमें क्या है, उसका उद्देश्य क्या है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में वैज्ञानिकों के उल्लेख को सम्मानित करना है। तो इसमें ये नई क्षेत्र आई, इसमें 13 क्षेत्रों को चुना गया है। 13 क्षेत्र में कौन कौन से हैं, भौतिकी है, रसायन है, परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष शामिल है सब में, ठीक है। इसमें क्या है कि विज्ञान के प्रत्येक क्षेत्र में प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने के साथ साथ लैंगिक समानता का भी ध्यान रखा जाएगा। कोई भी ये सार्वजनिक या निजी क्षेत्र में जो भी वैज्ञानिक कार्यरत है या किसी संगठन में जो भी काम करने वाला व्यक्ति है जिसने जो प्रौद्योगिकी आधारित नवाचार के क्षेत्र में खूब अच्छा रिसर्च किया हो, विशेष योगदान दिया हो, तो उसको भी ये होगा, ठीक है। आप विदेश में रहने वाले जो लोग भी उनको भी ये मिल सकता है। चयन प्रक्रिया क्या होगी कि जो भारत सरकार के जो प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार हैं, कमेंट करिएगा कि कौन है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार, ये न्यूज में रहा था क्योंकि नया चयन हुआ था, तो इसको कमेंट करिएगा। अध्यक्षता वाली एक समिति थी, इसको क्या करेगी, इसको इसमें यही शामिल करेगी, यही चयन प्रक्रिया करेगी। इसमें कई सारे विभागों सचिव होंगे, इंजीनियरिंग अकादमिक सदस्य होंगे और क्या कुछ प्रतिष्ठित वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकीविद होंगे, वो लोग मिल करके इसको बनाएंगे, बताएंगे कि कौन इसका विजेता हुआ है। अब ये क्या है कि यह राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार की घोषणा हर साल 11 मई को की जाएगी। 11 मई को क्या मनाते हैं, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाते हैं, ठीक। अब पुरस्कार वितरण कब होगा, 23 अगस्त को। 23 अगस्त क्यों, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस को आयोजित किया जाएगा, ठीक है। एक सनद एक पदक दिया जाएगा। अब ये पुरस्कार की श्रेणियां है कि विज्ञान रत्न होगी जीवन भर की योग्यताओं के लिए, मानव जो उपलब्धियों के लिए विज्ञान से पुरस्कार होगा किसी विशिष्ट क्षेत्र में योगदान के लिए, युवा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार होगा 45 वर्ष की आयु के वैज्ञानिकों के लिए युवा वैज्ञानिक, और विज्ञान टीम पुरस्कार होगा जिन्होंने एक टीम के रूप में साधारण काम किया हो उसके लिए। अब लास्ट आर्टिकल आता है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। असम के रहने वाले जो है ऑन्कोलॉजिस्ट रवि कन्नन 2023 के रेमन जो पुरस्कार मैग्सेसे पुरस्कार है उसके विजेताओं में से एक है। इंपॉर्टेंट बात है, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। ऑन्कोलॉजिस्ट मतलब जो ये कैंसर संबंधी जो रोग होते हैं ना उसके बारे में ये लोग उसी के समय शाखा को ऑन्कोलॉजी बोलते हैं और इसके जो डॉक्टर होते हैं उसको ऑन्कोलॉजिस्ट बोलते हैं, ठीक है, कैंसर संबंधी। तो ये रवि कन्नन है, ठीक है। ये 2023 के रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के विजेताओं में से एक है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। कई बार सवाल बने हैं। 1957 इसको स्थापित किया गया था। फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के नाम पर इसको रखा गया था। फिलीपींस द्वारा दिया जाता है, फिलीपींस देश में। ये क्या है, रेमन फिलीपींस द्वारा नहीं देते हैं, इसमें देते हैं रेमन मैग्सेसे अवार्ड फाउंडेशन जो देती है, ये हर साल एशिया के व्यक्तियों के संगठनों को पुरस्कार देती है, ठीक है। रवीश कुमार को भी ये जो अवार्ड मिला था जर्नलिज्म के क्षेत्र में, ठीक है। तो ये आपको सारा जो है कंटेंट ये खत्म हो गया। अब इसमें न्यूज एंड शॉर्ट्स में जो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, देखिए प्रीलिम्स के लिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ से निकल कर आई। ये देखिए प्रतिमाएं थी, ये बंदरगाह थे, मंदिर थे, 64 योगिनी, तमाम चीज़ें, ठीक है। ASI के बारे में था और कुछ जो नई नई पहले की गई थी, ठीक है। तो ये अब ये मैगजीन ऑफिशियली से बता रहे हैं तो अब खत्म हो चुकी है। अब इसमें जो भी कुछ कराएंगे हम वैल्यूडेशन कराएंगे, नहीं तो अब तो सब चीज़ें यहाँ से आपका magazine से जो भी न्यूज एंड शॉर्ट्स से लेकर के सारी चीज़ें थी वो खत्म हो गया। अब आपका जिम्मेदारी है बार बार रिविजन करना, ठीक है। अब चिल मारो, मजे करो, मौज काटो, बाय।